मिर्जापुर जनपद के उस ahraura क्षेत्र में हम लोग हैं जहां से कि भंडारी देवी जाने का रास्ता आप हमारे पीछे देख पाएंगे कि ट्रक आ रहे हैं, लेकिन उसके पीछे जो धूलों का गुबार है उसको भी लेकर के आ रहे हैं। और ये, अ, स्टेट हाईवे 5A से आपके भंडारी तरफ की रास्ता, भंडारी देवी की तरफ ये रास्ता आता है। और इसको जूम करके थोड़ा दिखाइए आप कितना धूल का गुबार है। और रास्ते में इस तरह रास्ता है कि आप गड्ढे की तरह हिचकोले खाते हुए यहाँ तक पहुँचेंगे। ये गर्मी का आलम है, आप ठंड में भी इस समय देख सकते हैं इसका आलम यह है, और बरसात का हालत आप समझ सकते हैं कि किस तरह दयनीय हो सकता है। लेकिन यहीं से एक रास्ता मुड़ करके भंडारी देवी की तरफ जाता है। इस रास्ते को भी आप देख सकते हैं कि अभी नया रास्ता बना हुआ है, एकदम नीट एंड क्लीन है। लेकिन इस पर आप बजरियों को देख पाएंगे, जूम करके दिखा सकते हैं इस चीज़ को कि किस तरीके से ये, अ, रास्ता बना हुआ है। ये, ये भी कह सकते हैं कि मानक के अनुरूप ये चीज़ें नहीं बनी हैं। और इस पर धड़ल्ले से ट्रकों की आवाजाही तो हो ही रही है, लेकिन कहीं ना कहीं इस रास्ते की हालत जो है कईयों सालों से ख़राब है। और ये एक मुख्य रास्ता है जो पहले यहाँ से पीडब्ल्यूडी का रोड है, यहाँ से होकर के, अ, जो ahraura बस स्टैंड की तरफ जाता था। लेकिन इसकी दयनीय स्थिति इस समय देख सकते हैं कि किस कदर अगर आप यहाँ से अगर ऑफिस जा रहे हैं तो आपके कपड़े गंदे होने तो स्वाभाविक सी बात है। लेकिन इस सब मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ satyendra singh जुड़े हुए हैं, जो कि चुनार विधानसभा से विधानसभा के प्रत्याशी भी रहे हैं। क्या कहना चाहिएगा इस रोड को लेकर के? बड़ा लोगों में गुस्सा भी है, यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं इस बात पर ध्यान भी नहीं दे रहे हैं, लोगों का यही कहना है। तो इस पर आपकी क्या राय है?
धन्यवाद प्रवीण जी। ऐसा है कि यह जो मार्ग आप देख रहे हैं, जो हाई मेन हाईवे से कटी है, ये वाराणसी से सोनभद्र जाने का मुख्य मार्ग था।
जी। हम्म।
पुराना बस अड्डा वहीं अभी मौजूद है, वो जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। तो अभी मैं कुछ दिन पहले जब आया था तो यहाँ परसों गड्ढा था, ठेवनी तक गड्ढा था।
हम्म। हम्म।
तो आज हम लोग इसीलिए आए और तो कुछ मिट्टी डाल करके ठेकेदार पाट दिए ताकि उनको सुनगुन हो गया था, कहीं से लग गया था कि नहीं इस पर कुछ कार्रवाई होगा। लेकिन आज भी देखिए ये जो मेन ahraura और वाराणसी सोनभद्र मार्ग है, ये स्थिति है कि यहाँ गड्ढे हैं, तमाम लोग गिरते रहते हैं।
हम्म।
और आज का नहीं है ये, ये कई वर्ष से ऐसे ही पड़ा हुआ है, यहाँ के लोग बताएंगे।
हम्म।
और ये जो भंडारी देवी मंदिर जो पावर हाउस ahraura है वहाँ से जाता है, तो ये रास्ता जो है भंडारी देवी जो कि मुख्य पर्यटक स्थल है चुनार तहसील का, जो है बहुत ही दिनों से यहाँ नवरात्र और सावन के महीने में जो है दर्शनार्थी दर्शन करने आते हैं।
हम्म।
उसकी स्थिति ये है, ये देखिए पावर हाउस भी है और उधर पहाड़ी पर भंडारी बाई मंदिर है। और ये देखिए स्थिति एकदम सफ़ेद है आज भी, मतलब ये बना हुआ है।
हम्म। ये, ये देखिए गिट्टी जो है कि बजड़ी, मतलब अभी रोड नया बना है और इस तरह की बजड़ी देखिए आप उखड़ गई है।
जी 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 हाँ, अभी कल का बना है, देखिए इनसे पूछिए
क्या कह रहे हैं?
कल का बना हुआ है, कल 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 मतलब यहाँ से सब कर्मचारी गए ना कल सवेरे भोर में।
अच्छा अच्छा,
भाई।
हाँ
तो आपको लग रहा है कि मतलब ये सही तरीके बना है?
नहीं, ये नंबर दो का काम है।
हम्म। अच्छा, और ये रास्ता बताइए कब से खराब है, कितने साल हो गए इस रास्ते को खराब हुए?
ये सब दसन साल से खराब है, जब से बोल्टर बिछल तब से दसन साल से खराब भाई चल रहा है।
हम्म। ये पता खूब ट्रकों, भारी भारी ट्रक आ रहे।
बहुत गाड़ी निकलती, उनका कम दो चार सौ गाड़ी का हज़ार गाड़ी निकलती है Per day.
हम्म।
लेकिन कहीं ना कहीं जब बरसात होता है तब कैसे आप लोग इधर से आते जाते हैं?
सर ऐसे ही जब अपन बुरे भले गड़िया वहीं में से गचाड़ी वहाँ गचाड़ी गजा देख ले वही शुरुआत में वहाँ गचाड़ी एक ठेहुना पानी लग जाई तब वो क्लास करत बाड़न वहीं से।
हाँ। अच्छा, मतलब ठेहुनी भर पानी लग जाता है।
हाँ हाँ हाँ।
चलिए, यहीं के आप रहने वाले हैं, मतलब दसों साल से आप स्थिति देख रहे हैं कि इस रास्ते की।
बिल्कुल यही का बन ये स्थिति बहुत गंदा है, बहुत गंदा स्थिति चल रहा है।
हाँ। हम्म
आप अगल बगल रह नहीं सकते हैं पाँच मिनट की इतना धूल गर्दा से प्रदूषण फैल रहा है।
हम्म हम्म हम्म। धूल मतलब इस तरह यहाँ पर उड़ता है कि मतलब अगल बगल के घरों में आप अगर पानी आप रख देंगे पीने के लिए खुला तो वो आप पी नहीं पाएंगे ऐसी।
आप फसल नष्ट हो जा रहा है।
हाँ
आप देखिए जाके यही अगल बगल फसल कुल नष्ट हो रहे हैं।
जी।
ये पावर हाउस वालन का स्थिति पूछिए जाके ये धूल से।
हाँ, इस धूल से। चलिए, कुछ और लोग हमारे साथ हैं, इन लोग से भी थोड़ा जानकारी लिया जाए। आप लोग कहाँ के रहने वाले हैं?
इसी जगह रहने वाले।
यहीं के रहने वाले हैं। इस रास्ते की हालत कितने सालों से ख़राब है?
अरे हम तो पचास साल हो गए हमारा उम्र।
हाँ
इससे पहले का था कोई कोई सीमा नहीं है।
हाँ, मतलब जब से आप देख रहे हैं ये रास्ता खराब ही है।
ये वैसे ही वैसे ही चल रहा है।
अच्छा,
बस पिचिंग आएँगे रोड वाले हल्का फुल्का मार के चले जाएँगे।
सर यही
हाँ, अब स्टेट हाईवे फाइव है, जैसे ये अभी हाईवे बन गया है, तो उससे पहले तो इसी रास्ते से आवागमन था यहाँ पर बसों का।
हाँ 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 ऐसे यही रहे यही था यही था।
हाँ, अच्छा,
पहले अलकतरा था अब तो कबाड़ के इसको और नरक कर दिए।
हाँ, अच्छा,
पहले कलकत्ता इतना मजबूत रहा कि अब कलकत्ता का करी,
हाँ।
हम्म
पहले इतना मजबूत अलकतरा रही,
हम्म, लेकिन अब इस पर जो है कि पत्थर बोल्डर बिछा दिए।
खूब बुरा हालत है, यो परिस्थिति खराब चल रहा है।
हम्म, चलिए, एक और चाचा हमारे साथ, थोड़ा इनसे भी बात किया जाए। और आप आप भी कितने दिनों से इस रास्ते को देख रहे हैं इस तरीके?
सत्तर साल क उमर हो गल बा देखत बाटे जाइत हई।
हम्म,
तो पहिले तो हमन के समय में गिट्टी रहल बैलगाड़ी चलत रहनी।
अच्छा,
एकरे बाद त गिट्टी पड़ल तो एकरे बाद तो फिर वही अलकतरा अलकतरा भयल।
हम्म। आ, सब मिला जुला कर बात यह है कि ये आ, अब तो हाईवे आने जाने के लिए बड़ी गाड़ियों के लिए लिए हो गया है, लेकिन जो नगर के लोग हैं इसी रास्ते से उनका जाना होता है और इसकी स्थिति इस तरीके है। आ, कुछ और भी कहना चाहिए जनप्रतिनिधि के। ये मड़िहान विधानसभा है जहां से रमाशंकर पटेल विधायक हैं, उसी क्षेत्र में हम लोग यहाँ पर खड़े हैं। आगामी भविष्य में दो हज़ार सत्ताईस में चुनाव भी होने वाला है, तो कहीं ना कहीं उनको इस बात का ध्यान देना चाहिए, चुनाव आ रहा है।
ये यह तो माननीय विधायक जी की जिम्मेदारी है, माननीय सांसद महोदया की जिम्मेदारी है कि ये तहसील का सबसे महत्वपूर्ण पर्यटक स्थल है और पावर हाउस है। ये वाराणसी से सोनभद्र का पुराना मुख्य मार्ग है और आज हम नहीं कह रहे हैं, यहाँ की आम जाने आने वाली जनता कह रही है कि यहाँ बारिश में पानी भर जाती है। ये ट्रकें, ये जो ट्रक जा रही हैं, भारी वाहन जा रहा है, तो क्या इसके मानक के अनुसार है?
हम्म
तो इस पर जांच बैठाना चाहिए।
हम्म
और यदि ये दस दिन के अंदर नहीं सुधर गया तो मैं माननीय जिलाधिकारी महोदया के माध्यम से उत्तर प्रदेश सरकार को, लोक निर्माण विभाग को ये पत्र लिखूंगा कि ये जांच कराई जाए कि जो है वाराणसी से सोनभद्र का जो पुराना मार्ग है, जो अहरौरा हाईवे से कट करके भंडारी माई से होते हुए और पुराने बस अड्डा से होते हुए फिर रावतगंज जाले सोनभद्र जाने वाली मार्ग में वो जुड़ जाता है। तो और ये जो बना है कल का, ये बताइए, यहाँ के लोग बता रहे हैं ये कला का बना है, आज स्थिति ये है, इसकी जांच होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं जिलाधिकारी महोदया जनपद मिर्ज़ापुर, मुख्य अभियंता लोक निर्माण विभाग और माननीय कैबिनेट मंत्री लोक निर्माण विभाग उत्तर प्रदेश से यह मांग करता हूँ कि इसकी जांच बैठाई जाए कि ये सड़क क्यों नहीं बना है और जो बना भी है तो ख़राब कैसे हो गया एक दिन में, और ये मानक के अनुसार गाड़ियाँ क्यों नहीं चल रही हैं इस पर, ये भारी वाहन क्यों चल रहे हैं,
अब देखिए हम लोग इतने इतने समय हम लोग खड़े हैं और इतने में ही मतलब ऐसा लग रहा है कि हमारे चश्मे पर पूरा धूल जम गया है। इस ऐसी स्थिति आप देख पा रहे हैं, पीछे दिखाइए जूम करके।
और दोषियों पर कार्रवाई होना चाहिए।
हम्म।
और हम लोग तो हमेशा ऐसे मुद्दों को उठाएंगे, इसके लिए लड़ते रहेंगे, अंतिम दम तक लड़ेंगे।
हम्म। चलिए चलिए देखिए पीछे आप देख पा रहे हैं तस्वीरों में कि मतलब ये आ, किस तरीके से धूलों का गुबार है। इसमें आप अगर बच्चा देखिए पढ़ने जा रहा है, ड्रेस पहन करके जा रहा है, लेकिन इस धूल से होकर के जाएगा, उसका ड्रेस समझिए कि कितने दिन चलेगा। आज ही पहुंचेगा विद्यालय, आज ही उसका ड्रेस गंदा रहेगा और कहीं ना कहीं डांट फटकार भी उसको सुनने को मिलेगा।
बात ड्रेस की नहीं है, बात श्वास संबंधी तमाम बीमारियां हो जाती हैं, तमाम जो है पथरी हो जाता है, तमाम सांस में चला जाता है, तो इसका जिम्मेदार कौन है?
जी
हमारे जनप्रतिनिधि हैं जो कि हमारी बात सरकार तक नहीं पहुंचा रहे हैं।
जी हम्म।
मैं ऊपर माननीय मुख्यमंत्री महोदय या कैबिनेट मंत्री को मैं दोष नहीं दूंगा, मैं यहाँ क्षेत्र के माननीय विधायक जी को दोष दूंगा, क्योंकि वो जनता से चुन के गए हैं, दो दो बार चुने गए, सांसद महोदय तीन बार चुनी गई, तो जनता के मुद्दों का जिम्मेदार हमारा जनप्रतिनिधि है।
हम्म।
यदि इस पर बात नहीं होगी तो यहाँ धरना दिया जाएगा।
चलिए चलिए देखिए हमारे साथ satyendra singh तो जुड़े हुए थे, लेकिन कुछ और भी हमारे हमारे साथ स्थानीय जो लोग थे जिन्होंने इस बात को बताने का प्रयास किया कि आखिरकार ये जो रास्ता है तकरीबन जब से बना है और तब से इसकी हालत इस तरह ही है, क्योंकि यहाँ पर ट्रकों का आवागमन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो किसी भी मानक का यहाँ पर रोड बने जब तक उस मानक के नहीं बन पाएगा तब तक वो स्थिति नहीं सुधर पाएगी।
धन्यवाद।
फिलहाल आजकल के ट्रक ट्रैक्टर भी आप देखेंगे कि ट्रकों से कम नहीं है, इतना मतलब टाली बना देंगे कि ये ट्रक से कम नहीं है, लेकिन धड़ल्ले से ये चीज़ें चल रही हैं। लेकिन फिलहाल इस घटनाक्रम को लेकर के आप क्या सोचते हैं, इस रूट को रोड को देख करके आप क्या समझते हैं, क्या आपने कभी इस रास्ते पर भ्रमण किया या फिर नहीं? ये रास्ता तो अभी बन गया है, लेकिन आगामी भविष्य में जैसे इस पर बारिश होगा या फिर ट्रकों से लगे हुए जब मिट्टी के लेप इस पर जाएंगे तो ये रोडें उखड़ना स्वाभाविक सी बात है। फिलहाल इसकी स्थिति भी आप देख पाइएगा। चलिए फिलहाल इस पूरी घटनाक्रम को लेकर के अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। क्या आपको लगता है कि जो यहाँ के विधायक सही अनुरूप काम कर रहे हैं या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। फिलहाल ऐसे ही तमाम और भी जन मुद्दों के साथ हम आपसे जुड़ेंगे। Thanks for watching this video.